लखीमपुर खीरी में बढ़ रहे अपराधों के मद्देनजर शुक्रवार को आईजी जोन लखनऊ लक्ष्मी सिंह लखीमपुर खीरी पहुंची, जहां उन्होंने लखीमपुर खीरी में पुलिस अधीक्षक विजय ढुल सहित समस्त थानाध्यक्षों के साथ एक क्राइम मीटिंग की। वहीं उसके बाद जिले के समस्त कोतवाली का औचक निरीक्षण किया और आवश्यक दिशा निर्देश दिए। वहीं इस दौरान उन्होंने एक कोतवाली में बनी महिला हेल्प डेस्क का भी निरीक्षण किया, जहां पर उन्होंने महिला सिपाहियों से जानकारी कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। इसी के चलते आईजी लक्ष्मी सिंह जिले के कोतवाली पलिया पहुंची, जहां उन्होंने पुलिया सर्किल का ओआर किया और कोतवाली का निरीक्षण किया। वहीं इस दौरान उन्होंने एक कोतवाली में बनी महिला हेल्प डेस्क का भी निरीक्षण किया, जहां पर उन्होंने महिला सिपाहियों से जानकारी कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। जिसके बाद उन्होंने पत्रकारों से एक प्रेस वार्ता की। प्रेस वार्ता के दौरान जानकारी देते हुए आईजी जोन लक्ष्मी सिंह ने बताया कि लखीमपुर पहुंचकर उन्होंने सबसे पहले क्राइम मीटिंग की है और उसके बाद जिले के हर कोतवाली का निरीक्षण किया है। जिले में बढ़ रहे अपराधों पर अंकुश लगाने के लिए अब जिले की पुलिस लगातार सतर्क रहेगी। जिले में कितने भी वांछित अपराधी है, उनकी धरपकड़, गैंगस्टर एक्ट व गुंडा एक्ट पर कार्रवाई और साथ ही लंबित विवेचनाओं की भी समीक्षा करने की बात कही। इसके अलावा उन्होंने यह भी बताया कि बीते दिनों जितने भी अभी तक के क्राइम हुए हैं उन पर फोकस किया जाएगा और उनका जल्द से जल्द खुलासा कर अपराधियों को सलाखों के पीछे भेजा जाएगा।
त्योहारों के काफ़ी इधर सक्रियता रही थी, काफ़ी हम लोग व्यस्त रहे थे त्योहारों और अन्य प्रकार के मिशन में हम लोग व्यस्त रहे थे। अब ये समय है जब हम अपने नॉर्मल पुलिसिंग क्राइम और क्राइम वर्क पर फोकस कर रहे हैं और इसी सिलसिले में लखीमपुर खीरी में क्राइम मीटिंग और कोतवाली का निरीक्षण तथा अब हम पलिया आए हैं। पलिया में हम यहाँ सर्किल का ओआर कर रहे हैं और वांछितों की धरपकड़, गैंगस्टर एक्ट, गुंडा एक्ट के तहत कार्रवाइयाँ, लंबित विवेचनाओं की भी समीक्षा हम कर रहे हैं। जितने भी अब तक के संवेदनशील अपराध हुए हैं, महत्वपूर्ण अपराध हुए हैं जो अब तक खोले नहीं जा सके हैं या जिनमें अपेक्षित गति से प्रगति नहीं हो पाई है, उसकी भी हमारे द्वारा समीक्षा की जाएगी। यदि हम कोई लापरवाही पाते हैं तो संबंधित के खिलाफ कार्रवाई करेंगे और गति लाने के लिए सभी सर्किल के सभी अफसरों को यहाँ पर निर्देश देंगे।